मप्र सरकार का बड़ा फैसला, कर्मचारी, शिक्षकों के अवकाश वप्रदर्शन लगाई रोक, मप्र बड़ी खबर मध्यप्रदेश में दसवी बोर्ड परीक्षा 5 फरवरी से और 12 वी की बोर्ड परीक्षा 6 फरवरी से शुरू होने जा रही है माध्यमिक शिक्षा मंदल द्वारा आयोजित इस परीक्षा में 9,92,116 एवं 7,48,238 चात्राएं शामिल होंगी पूरे प्रदेश में कुल 7,501 परीक्षा केंदर बनाए गए हैं भोपाल में दोनों कक्षाओं की परीक्षा 137 केंदरों पर होगी दसवी क्लास का आखिरी पेपर 28 फरवरी और 12 वी का 5 मार्च को होगा बोर्ड परीक्षा के लिए इसमा एक्ट लागू किया गया है इस एक्ट के तहट बोर्ड परीक्षा के दोरान शिक्षकों को धरना प्रदर्शन और चुट्टी की अनुमती नहीं होगी स्कूल शिक्षा विभाग ने एक आदेश जारी किया है इसमें कहा गया है कि दसवी बारवी परीक्षा के दोरान कोई भी शिक्षक चुटी नहीं ले सकेगा साथ हजार पांच सो एक केंद्रों पर दोनों परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी जिसमें हाई स्कूल के 3863 एवं हाय सेकंडरी के 3638 परीक्षा केंद्र है 302 सम्भदेंशील और 309 अती सम्भदनशील परीक्षा केंद्र है इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बैल आइकन है उसे आल पर सेट कर दे धन्यवाद